नमस्कार, BKC GURU CLASSES में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे कक्षा पाँचवीं अंग्रेजी से lesson number eight Maheshwar eight grade अभ्यास पुस्तिका का हल। ये देखिए Maheshwar का सुंदर सा किला हमें तस्वीर में दिख रहा है। आगे बढ़ते हैं। Multiple choice questions, choose the correct option and write. सही विकल्प को चुनकर उत्तर लिखें। Maheshwar is situated on the bank of river. कौन सी रिवर के किनारे पर Maheshwar बसा हुआ है? तो यहाँ ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा आंसर, नर्मदा। आगे है the fort of Maheshwar was built in the dash eighteenth century. Option number C यहाँ पर सही है, एटीन्थ सेंचुरी। Maheshwar का किला 18वीं शताब्दी में बना था। Very short answer type question, answer the following question one और टू वर्ड्स। एक या दो शब्दों में उत्तर लिखना है। पंक्चुएशन द फॉलोइंग सेंटेंसेस, नीचे दिए गए सेंटेंस में विराम चिन्हों का प्रयोग करना है। सबसे पहले इट इज Maheshwar का आई हम बना देंगे कैपिटल, इट इज Maheshwar का एम बना देंगे कैपिटल, नाउन है Maheshwar, फिर लगा देंगे अल्प विराम, फिर हो जाएगा the capital, the capital town of Rani का आर कैपिटल बना देंगे, रानी अहिल्या का ए कैपिटल बना देंगे, अहिल्या बाई का बी कैपिटल बना देंगे, बाई ऑफ इंदौर के बाद फुल स्टॉप। इस तरह से यहाँ पर हमने विराम चिन्हों का प्रयोग किया, स्मॉल कैपिटल का प्रयोग किया। Rearrange the letter, make a meaningful words. इन शब्दों को फिर से जमाना है और एक मीनिंगफुल वर्ड बनाना है। तो देखिए एफ ओ आर टी यहाँ बन जाएगा फोर्ट, ये बन जाएगा F O R T fort, और एच ओ एल वाई ये बन जाएगा हॉली। फोर्ट मीन्स किला, होली मीन्स पवित्र। आगे देखिए is Maheshwar known for Maheshwari sari. क्या Maheshwar महेश्वरी साड़ी के लिए प्रसिद्ध है या चंदेरी साड़ी के लिए प्रसिद्ध है? तो किसके लिए प्रसिद्ध है? महेश्वरी साड़ी के लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ लिख देंगे Maheshwar, Maheshwar इज, इसके बाद लग जाएगा is known for Maheshwari, Maheshwari saris. ये देखिए बच्चों, ये हो गया इस प्रश्न का उत्तर।
चलिए छठवां लेते हैं। What is the ancient name of Maheshwar? What is the ancient name of Maheshwar? Maheshwar का पुराना नाम क्या है? तो Maheshwar माहिष्मती है। उसका नाम क्या है? Mahishmati. Mahishmati is the ancient name of Maheshwar. Maheshwar का पुराना नाम क्या है? माहिष्मती है। एंशिएंट मीन्स पुराना। Short answer type questions, answer the following questions in one or two sentences. नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर एक या दो वाक्यों में देना है। Where did Bhola take bath? Bhola ने कहाँ स्नान किया? तो क्या हो जाएगा? भोला ने कहाँ स्नान किया? रिवर नर्मदा में किया। तो लिख देंगे Bhola, Bhola took bath. Take से क्या हो जाएगा? उसका सेकंड फॉर्म टुक। तो लिख देते हैं Bhola took bath in the holy river Narmada. In the holy river Narmada. Narmada. आगे लेते हैं आठवां प्रश्न। Which is the most beautiful fort in central India? Madhya Bharat, central India, Madhya Bharat का सबसे सुंदर किला कौन सा है? कौन सा है? Maheshwar. Maheshwar fort is the most beautiful fort in the central India. Beautiful fort in the in in central India. The नहीं लगाएंगे, in central India. Next है बच्चों, whose capital was Maheshwar? Maheshwar किसकी राजधानी थी? Maheshwar. Maheshwar was the capital, was the capital, Maheshwar was the capital. देखिए यहां से हमने इतना लिख दिया, Maheshwar was the capital of Rani Ahilyabai. Rani Ahilya Bai of Indore. Indore की रानी अहिल्याबाई की राजधानी थी। आगे है change the given adjectives into adverbs. जो दिए गए एडजेक्टिव है ना, उन्हें एडवर्ब में बदलना है। तो स्लो है पहला शब्द, तो यहाँ नीचे जो खाली स्थान दिया हुआ है इनमें आपको लिखना है स्लोली, धीरे धीरे। हैप्पी है तो हैप्पीली, हैप्पीली, वाई से आई बनकर एल वाई लग जाएगा। फिर ब्राइट है तो ब्राइटली, ब्राइटली, और नीट है तो नीटली। इस तरह से हम इन्हें एडजेक्टिव को एडवर्ब में बदल देंगे बच्चों। Long answer type questions. Answer the following questions in three और फाइव सेंटेंस। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तीन या पांच वाक्यों में लिखें। Rearrange the letters to make meaningful words and use the same in your sentence. Words को हमें जमाना है और पहले मीनिंगफुल वर्ड्स बनाना है और फिर उसे हमारे वाक्यों में प्रयोग करना है। पहला वर्ड है T U I F L E A B U, तो हम बना देंगे इसको B E A U T I F U L, beautiful. फिर हमारे पास है P C A I A T L, तो यहाँ बन जाएगा कैपिटल। फिर है A F A M U S, तो हम बना देंगे इससे F A M O U S, famous. यहाँ पर इसे ओ कर देंगे। फिर है A M R A N D A, तो बन जाएगा ये Narmada, N A R M A D A, Narmada. फिर आगे इनका हमें वाक्यों में प्रयोग करना है तो कर देते हैं। सबसे पहला है ब्यूटीफुल, तो लिख देते हैं Seoni is a beautiful city, beautiful city. फिर देखते हैं दूसरे नंबर का सेंटेंस क्या है, Bhopal is the capital of MP. तो देखिए पहले हमने ब्यूटीफुल का इस्तेमाल कर दिया, फिर कैपिटल का कर दिया। फिर तीसरा सेंटेंस लेते हैं, फेमस लेते हैं, Maheshwar is famous for Maheshwari saris. अभी लिखा था ना बच्चों हमने ये, तो ये फेमस हो गया हमारा तीसरा वर्ड। हाँ, तो लिखते हैं the Narmada, the Narmada is a holy river. आगे है बच्चों, write 3 और 4 sentence on any historical place which you have visited. तो बच्चों आपको इस खाली जगह में उस जगह के बारे में लिखना है, उस हिस्टोरिकल प्लेस के बारे में लिखना है जो आप घूम चुके हैं 3 या 4 वाक्यों में। तो बच्चों आज की यह क्लास हमारी यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद।